आज है शोल्डर का वर्कआउट। सो शोल्डर के वर्कआउट के लिए शोल्डर का वार्म अप होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो इंजरी है वो शोल्डर में ही आती है। सो इसलिए शोल्डर को अच्छी तरह वार्म अप करना है हमने, ठीक है जी। और छः से सात मिनट जो है वो वार्म अप को देने होते हैं हमें, बॉडी को अपनी को, हर मसल के लिए जो भी हम मसल लगा रहे हैं, ठीक है जी। अभी फ़िलहाल मोबिलिटी कर लेते हैं, उसके बाद लगाएंगे वर्कआउट। तो आज मैं आपको प्रॉपर जो है वो शोल्डर की स्ट्रेचिंग के बारे में बता देता हूँ और दिखा भी देता हूँ। तो शोल्डर का एक, एक ऐसा जॉइंट है जहाँ से आपके सारे मसल लगते हैं, ठीक है जी। सो शोल्डर की स्ट्रेचिंग काफ़ी ज़रूरी होती है, इसको पहले वार्म अप कर लें, उसके बाद ही वर्कआउट शुरू करें। तो वर्कआउट की अगर बात की जाए तो आज चार वर्कआउट लगेंगे शोल्डर के, और Upper Chest के दो, दो वर्कआउट लगेंगे, ठीक है जी। तो ये थी, सो ये थी कुछ स्ट्रेचिंग आज की। सो अभी करते हैं शोल्डर के साथ, डंबल के साथ। तो आपको हल्के वेट वाले डंबल उठा लेने हैं और सिंपल कोशिश करनी है कि जो शोल्डर का एंकल है वो इस तरह से वो बेंड हो पाए। अगर नहीं हो रहा है तो फिलहाल आप ये भी कर सकते हैं। उसके बाद धीरे धीरे कोशिश करना कि ये वाला बेंड हो जाए, क्योंकि इससे जो शोल्डर की मोबिलिटी है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है और कभी पेन भी नहीं होता शोल्डर में। सो, इस तरह से आपको आ, दो सेट लगाने हैं आपके अपना स्ट्रेचिंग के। सो फर्स्ट जो वर्कआउट है वो आज काफ़ी एक बढ़िया एक्सरसाइज है, जो भी, जो कि मैं काफ़ी दिनों बाद लगा रहा हूँ। तो डंबल को सिर्फ यहाँ पे रखना है, जोड़ना नहीं है यहाँ पे, और सिंपल ऊपर और नीचे आगे की तरफ को कुछ इस तरह से, ठीक है जी। सो इसके आपको लगाने हैं तीन सेट, और रेपुटेशन जो रहेगी बारह से दस के बीच में या फिर बारह से पंद्रह के बीच में पहले सेट में, ये लीजिएगा। सो ऊपर कोशिश करनी है कि जोड़ने नहीं है। तो ये थी आपकी शोल्डर की पहली वर्कआउट, पहला वर्कआउट। ज़्यादा मुझे भी कुछ पता नहीं है, पर लेकिन मैं जहाँ तक अभी तक सीख पाया हूँ वर्कआउट, वही है वर्कआउट जो है वो मैं लगाता हूँ। बाकी जो मेरी नॉलेज में नहीं होते हैं वो मैं अपने जो जिम के हमारे गुरु हैं उनसे पूछ लेता हूँ, ठीक है जी। सो ये था हमारा शोल्डर का पहला वर्कआउट। तो इसके तीन सेट लगाने हैं। सो इसका जो वेट है वो शोल्डर पे काफ़ी ज़्यादा पड़ता है। तो अभी लगाते हैं दूसरा वर्कआउट।
अभी लगाते हैं सेकंड वर्कआउट। सेकंड वर्कआउट के लिए जो रोड रहने वाली है वो आपकी एंगल वाली रोड रहने वाली है। आपको अभी दिखा देता हूँ, स्नेक रोड, जिसको हम स्नेक रोड बोलते हैं, कुछ ये वाली एंगल वाली, ठीक है जी। और ग्रिप जो रहेगा इसका यहाँ से रहेगा, बाहर से, ठीक है जी। और ये लगाने हैं सिंपल, होल्ड रखना है आपको दो सेकंड का, उसके बाद down up down up down up down. So बारह से पंद्रह के बीच में रेपुटेशन लगेगी। तो पहला जो मेरा सेट रहता है वो मैं खाली रोड से ही लगाता हूँ, बारह से पंद्रह के बीच में रेपुटेशन, उसके बाद मैं वेट को बढ़ाता हूँ, ठीक है जी। तो ये था कुछ इस तरह से, तेज़ तेज़ नहीं लगाना, बिल्कुल धीरे धीरे लगाना, ये अप एंड डाउन, ठीक है जी। सो ये था हमारा सेकंड वर्कआउट। अभी चलते हैं थर्ड वर्कआउट के पास। Up and down, up and down, up and down. So hold रखना है, ये देखिए होल्ड, फिर down, up, hold and down, up, hold and down, up, hold and down, up, hold and down. So बारह से पंद्रह के बीच में इसकी रेपुटेशन लगेगी पहले सेट के। पहला सेट जो है वो हल्का रखना है। सो ये थी हमारा थर्ड वर्कआउट। अभी चलते हैं फोर्थ वर्कआउट पे। अभी लगाते हैं लास्ट वर्कआउट, जो कि मेरा फेवरेट वर्कआउट है और शोल्डर की मोबिलिटी के लिए भी काफ़ी बढ़िया होता है। तो इसको देसी वर्कआउट भी बोल सकते हैं आप, अखाड़े में ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, पर लेकिन इससे शोल्डर की जो मोबिलिटी है और कटिंग है वो काफ़ी बढ़िया आती है। सो ये आपको लगाने हैं बारह से पंद्रह के बीच में रेपुटेशन, हल्का वेट रखना है, बड़े आराम से लगाने हैं, ठीक है जी। गर्दन के पीछे से बड़े ही आराम से आना है, ठीक है। सो धीरे धीरे जो है वो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। सो उसके बाद ये एक्सरसाइज जो है वो आपको काफ़ी बढ़िया लगने लगेगी, जैसे कि मुझे। बड़े ही आराम से नीचे फिर वापस, ठीक है जी। ये लीजिएगा। सो ये था हमारा फोर्थ वर्कआउट। तो अभी चलते हैं Upper Chest, Upper Chest पे। Dumbbell, dumbbell press upper chest के लिए हल्का वेट उठा लेना है और ये लीजिएगा दस से बारह के बीच में रेपुटेशन।
शोल्डर के जो साथ जो है वो आप Upper Chest लगा सकते हैं। सो इसको ऊपर जोड़ना नहीं है, सिंपल नीचे आप, ठीक है जी। बारह से दस के बीच में रेपिटेशन आएगी इसकी। सो अभी आपको मैं ज़्यादा बोर नहीं करूँगा, ठीक है। आपके इसके साथ ही मैं आपको दूसरी एक्सरसाइज भी बता देता हूँ। फ़िलहाल इसके तीन सेट लगाने हैं, तो अभी मैं आपको इसके साथ ही ये वाली लगानी है सिंपल, ठीक है जी। डंबल को कुछ इस तरह से पकड़ना है, ये देखिए, ठीक है जी, बड़े ही आराम से सिंपल ये लीजिएगा, up and down, up and down, up and down, up and down, up and down. कोशिश ये करनी है जब ऊपर डंबल जाएगा तो यहाँ पे जाएगा और नीचे यहाँ पे आएगा। बाजू जो है कुछ इस तरह से बेंड रहेगी, ये देखिए, बिल्कुल चेस्ट के साथ। सो ये था हमारा सेकंड वर्कआउट Upper Chest का। सो आज की जो, जो सो आज का जो वर्कआउट है वो होता है यहीं पे कंप्लीट। सो उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा वर्कआउट कम किया तो आप फोर आर्म या फिर एब्स लगा सकते हो। सो अगर आपको वर्कआउट में लगती है थोड़ी सी कमी कि हाँ मतलब कि थोड़ी सी कमी है, तो आप एब्स या फिर फोर आर्म लगा सकते हैं। फोर आर्म की एक्सरसाइजें जो मैंने आपको बताई हुई हैं, एब्स की मैं बता देता हूँ। सिंपल वही प्लैंक, ठीक है जी, प्लैंक लगाना है। सबसे पहले जो स्टार्टिंग है वो प्लैंक से करनी है। प्लैंक लगाने के बाद आपको प्लैंक में ही ये वाली पोजीशन बड़े ही आराम से करनी है, ठीक है जी। आप टाइम लगा सकते हो, इसमें रेपुटेशन नहीं होती, आप टाइम लगा लीजिए। और उसके बाद फिर आपको सिंपल ये साइड, साइड प्लैंक लगाना है दोनों तरफ। और फिर उसके बाद आपको लगानी है सबसे मेन एक्सरसाइज, जो कि, अ, मैं भी नहीं लगा रहा हूँ कुछ, कुछ दिनों से। तो आप कहीं पैर लगा के दीवार के साथ लगा सकते हो। तो ये वाली एक्सरसाइज, ठीक है जी, बड़ी आराम से लगानी है जी, ऊपर आना है और बड़े ही आराम से नीचे। इसके जो रेपुटेशन है वो आगे बारह से दस के बीच में आनी चाहिए। सो दो सेट लगाने हैं इसी तरह। सो आज की वर्कआउट को सो आज के वर्कआउट को करते हैं यहीं पे कंप्लीट। कल जो है वो लेग डे है, तो बाकी जो डाइट है वो मेरी साथ साथ में चलती रहती है। तो थोड़े, अ, दिनों से मैं बाहर गया हुआ था, तो उस वजह से प्रॉपर जो वीडियो है वो नहीं डल पा रही है यूट्यूब पे। सो उस हिसाब से आप एडजस्टमेंट कर लेना। तो सबको thank you and bye bye.